Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बताने वाली हूँ आप लोगों को देखिए इस तरीके के पतली शोल्डर वाली प्रिंसेस कट में ब्लाउज की कटिंग। उसके लिए देखिए यहाँ पे मैंने अस्तर को दो फोल्ड में बिछा लिया है और देखिए बंद साइड मैंने अपनी तरफ़ रखी है और देखिए ओपन साइड इस साइड को रखी है। सबसे पहले हमने इसका मेजरमेंट ले लेना है। लंबाई मेरी चौदह इंच है, तीरा है पंद्रह इंच, चेस्ट चालीस और कमर अड़तीस इंच है। देखिए अस्तर को दो फोल्ड बिछाने के बाद हम इस तरीके से नाप लेंगे और यहाँ पे मैंने जो इसकी चौड़ाई रखी है वो चौदह इंच रखी है। क्योंकि क्या है, मेरी जो चेस्ट है वो चालीस इंच है, चालीस का चौथा हिस्सा होता है दस इंच, दस पे मैं चार इंच प्लस करूँगी तो मैंने चौदह इंच का कपड़ा बिछा के रखा है। सबसे पहले हम फ्रंट साइड के भाग पे निशान लगाएँगे और उसके लिए देखिए यहाँ पे हमने लंबाई मेरी चौदह इंच है तो यहाँ पे हमने एक इंच प्लस करके पंद्रह इंच पे निशान लगाना है और इन निशानों को हमने मिला देना है। उसके बाद कंधे का निशान लगाएँगे साढ़े चार इंच पे और आर्म होल का निशान लगाएँगे साढ़े छः इंच पे और यहाँ से हम छः इंच पे निशान लगाएँगे और उसके बाद हमने इन निशानों को देखिए मिला देना है इस तरीके से। और यहाँ पे हमने आधा इंच कंधा डाउन करना होगा तो आधे इंच पे निशान लगाएँगे और गला हमने देखिए ढाई इंच पे रखना है। उसके बाद आप लोग क्या करना ना, यहाँ पे चेस्ट का निशान लगा देना और मैंने ना पूरा ही कपड़ा रखना है। मेरी जैसे चेस्ट चालीस इंच है तो चालीस का चौथा हिस्सा हो गया दस इंच और चार इंच में प्लस कर लूँगी। आर्म होल की गोलाई देखिए मैंने एक इंच पे निशान लगा दिया है और ऊपर से मैंने सवा तीन पे निशान लगा के आर्म होल की गोलाई दे दी है। और देखिए गले का निशान मैं साढ़े सात पे लगाऊँगी और नीचे से मैं तीन इंच पे निशान लगा दूँगी और ऊपर से देखिए मैंने ढाई इंच पे निशान लगाया है और इन निशानों को हम मिला देंगे इस तरीके से। और उसके बाद हमने क्या करना है, आधा इंच का निशान देखिए बाहर की तरफ़ को लगाना है और देखिए इस तरीके से हमने गोलाई दे देनी है। देखिए कभी भी जब हम गोलाई देते हैं ना, आधा इंच का निशान हम बाहर की तरफ़ देते हैं और हल्का सा देखिए बाहर की तरफ़ को राउंड शेप दे देते हैं तो उससे क्या होता है ना, गला बहुत ही अच्छा बन के आता है। उसके बाद हमने प्लेट्स का निशान लगाना है साढ़े तीन इंच पे और प्लेट्स हम दो इंच का लगाएँगे तो दो इंच पे एक निशान लगा देंगे। और कमर हमारी अड़तीस है तो अड़तीस का चौथा हिस्सा हो गया हमारा साढ़े नौ पे एक निशान लगाएँगे और दो इंच हमने प्लेट्स का देना है।
ढाई इंच पे हमने मार्जिन का निशान लगाना है।
इसीलिए ही मैंने यहाँ पे चार इंच एक्स्ट्रा रखा हुआ है क्योंकि हमने दो इंच की प्लेट से डालनी है और देखिए इन निशानों को हमने मिला देना है। और यहाँ पे देखिए हम लगाएँगे दो इंच का निशान और यहाँ पे लगाएँगे पाँच इंच का निशान। और देखिए यहाँ से हमने निशान लगा देना है पौने चार इंच पे और इन निशानों को देखिए हमने मिला देना है इस तरीके से। देखिए देखिए प्लेट्स का निशान हमने नीचे साढ़े तीन इंच पे लगाया था और ऊपर लगाया है पौने चार इंच पे, इतना ध्यान रखना आप लोग। और इन निशानों को देखिए हमने ये जो दो इंच का निशान लगाया था ना, इस निशान के साथ हमने इसको देखिए हल्का सा ये घुमाते हुए यहाँ पे मिला देना है।
और अब हमने
आधा इंच यहाँ पे हमने कंधा डाउन करना है तो आधे इंच पे निशान लगा देंगे और यहाँ पे हमने इन निशानों को मिला देना है इस तरीके से। उसके बाद देखिए princess cut blouse है तो यहाँ पे हमने देखिए एक निशान आर्म होल पे लगाना है और इन निशानों को देखिए इस तरीके से राउंड शेप देते हुए मिला लेना है।
तो दोस्तों यहाँ पे हमारी फ्रंट भाग की मार्किंग हो गई है। अब हम क्या करेंगे, बैक साइड के भाग की मार्किंग करेंगे। सबसे पहले हम कंधे का निशान लगाएँगे साढ़े चार इंच पे और आर्म होल का निशान लगाएँगे हम साढ़े छः इंच पे और यहाँ से देखिए निशान लगाएँगे छः इंच पे और यहाँ पे हमने इन निशानों को मिला देना है। और उसके बाद हमने यहाँ पे देखिए जो गले का निशान है ढाई इंच पे एक निशान लगाना है और यहाँ से सबसे पहले हमने ब्लाउज की लेंथ रख लेनी है। देखिए ब्लाउज चौदह इंच की तैयार लेंथ है तो एक इंच एक्स्ट्रा रखते हुए पंद्रह इंच पे निशान लगा देंगे और एक निशान हमने यहाँ पे भी लगा देना है पंद्रह इंच का और अब हमने इन निशानों को मिला देना है। और यहाँ पे हम लगाएँगे अब प्लेट्स का निशान पौने चार इंच पे और यहाँ से देखिए ऊपर को हमने निशान लगाना है पाँच इंच पे और यहाँ से भी हमने पौने चार पे निशान लगाना है। उसके बाद हमने इन निशानों को भी मिला देना है और यहाँ पे देखिए हमने एक एक इंच का निशान लगाते हुए देखिए इन निशानों को भी मिला देना है, क्योंकि हम दो इंच की प्लेट से डालेंगे तो हमने देखिए एक एक इंच के हमने निशान लगा दिए हैं। और अब हमने क्या करना है, यहाँ पे हमने आधा इंच का निशान लगाना है क्योंकि हम कंधा डाउन करेंगे और इन निशानों को भी हमने मिला देना है इस तरीके से। और आर्म होल की गोलाई हम देंगे डेढ़ इंच पे और एक निशान हम लगाएँगे सवा तीन इंच पे और इस निशान से हमने देखिए आर्म होल की गोलाई दे देनी है और देखिए इस तरीके से गोलाई दे देंगे। और अब लगाएँगे हम गले का निशान। गला मैंने बनाना है ग्यारह इंच का, तो देखिए एक निशान हम ग्यारह इंच पे लगा देंगे और देखिए नीचे से हमने तीन इंच पे निशान लगाना है और इन निशानों को हमने मिला देना है।
और ऊपर जो मैंने निशान लगाया था वो ढाई इंच पे लगाया था, तो हमने इन निशानों को अब मिला देना है। देखिए नीचे तीन इंच का है और ऊपर हमने ढाई इंच का निशान लगाया है। और यहाँ पे मेरी बैक साइड के भाग की भी मार्किंग हो गई है, गले की गोलाई मैं बाद में दूंगी। और यहाँ पे ना मैं फ्रंट साइड पे ये आधा इंच का निशान लगाना भूल गई थी। देखिए आधा इंच का निशान हम साइड से लगाएंगे और इस तरीके से हमने जहाँ पे प्लीट्स का निशान लगाया था ना वहाँ पे थोड़ा सा आगे से हमने इसको मिला देना है और ये हमने यहाँ पे इसकी छटाई कर देनी है। इस छटाई को करने से क्या होगा ना, जो आर्म होल के नीचे हमारी चुन्नटें जैसी पड़ जाती हैं ना, सिलपट पड़ती हैं, तो वो नहीं पड़ेंगी और हमारा जो ब्लाउज है बिल्कुल फिनिशिंग के साथ रेडी होगा। अब मैं ना फ्रंट साइड के भाग के अस्तर की cutting कर लेती हूँ। देखिए ये सबसे पहले हमने गले की cutting करनी है, उसके बाद आर्म होल की और उसके बाद हमने देखिए ये जो प्लेट से डाला था इसकी cutting कर लेंगे।
उसके बाद हम बैक साइड के भाग की भी कटिंग कर लेंगे। सबसे पहले हम नीचे का हिस्सा कट करेंगे, उसके बाद हमने साइड का हिस्सा कट करना है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमने कट कर लेना है। उसके बाद देखिए कपड़े को हम अपनी तरफ़ को कर लेंगे और यहाँ पे देखिए हाफ़ इंच का निशान बाहर की तरफ़ को लगाएँगे। और यहाँ पे हमने देखिए राउंड शेप देते हुए जो ये हमने ऊपर को ढाई इंच का निशान लगाया था ना, उसके अंदर से हमने निशान लगा लेना है। मतलब कि हमने सवा दो इंच पे ऊपर का निशान लगा लिया है और यहाँ पे हमने गोलाई देते हुए देखिए इसके हमने कटिंग कर लेनी है। उसके बाद देखिए जो हमने कंधा ना आधा इंच डाउन किया था उसकी कटिंग कर लेंगे और आर्म होल की भी देखिए हमने पूरी कटिंग कर लेनी है और उसके बाद हमने प्लेट्स का निशान लगा देना है। जैसे हमने इस साइड को लगाया था ना, वैसे ही दूसरे साइड को लगाएँगे। उसके बाद हमने क्या करना है, जो ये मेन फैब्रिक है ना, इसको अच्छे से बिछा लेना है और ये जो हमने अस्तर कट किया था ना, देखिए अस्तर को हमने मेन फैब्रिक के ऊपर रखना है।
सबसे पहले मैं फ्रंट साइड का अस्तर रख लूँगी और उसकी कटिंग कर लूँगी।
और इतना ध्यान रखना, जब भी आप मेन फैब्रिक के ऊपर मतलब कटिंग कर रहे हो ना तो सबसे पहले आप देख लेना कि जो कपड़ा है वो फ्लावर वाला तो नहीं है और फ्लावर की सीधी साइड किस तरफ़ को है, उसके बाद ही आप ना कपड़ा कट करना। कभी कभी क्या होता है ना, हम ध्यान नहीं देते हैं और हम गलत कपड़ा कट कर लेते हैं। तो आप जब भी कपड़ा कट करो तो ये ध्यान ज़रूर रखिए। उसके बाद देखिए फिर से हमने कपड़े को बिछा लेना है और अब हम ये बैक साइड का जो अस्तर है मेन फैब्रिक के ऊपर रखेंगे और इसकी हमने कटिंग कर लेनी है। देखिए बैक साइड पे मैंने हुक लगानी है तो देखिए ओपन साइड से मैं कट कर रही हूँ कपड़े को। देखिए ओपन साइड है ये और यहाँ से हमने इसका जो गले की साइड से इसको कट कर लेना है। उसके बाद देखिए हमने बैक साइड पे भी आधा इंच की छटाई करनी है तो देखिए हमने आधे इंच का निशान लगा दिया है और ये जो हमने प्लेट से डाली थी ना उसके थोड़ा सा आगे से हमने इसको मिलाते हुए देखिए यहाँ पे हमने इसकी छटाई कर देनी है। तो दोस्तों यहाँ पे हमारी पतली शोल्डर वाली प्रिंसेस कट ब्लाउज की कटिंग कंप्लीट हो गई है और स्टिचिंग की वीडियो मैं बाद में अपलोड करूँगी। कैसी लगी आप लोगों को वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताना। और वीडियो अच्छी लगती हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं इसी तरीके की अच्छी अच्छी वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।